एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपका यहाँ ट्रांसलेशन गुरु प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूँ Oxford Current English Translation के Exercise 54 के सॉल्यूशन को लेकर, जिसमें ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश लेकिन in both ways where possible. तो बता दूं ये तो Exercise 54 है आपको, इससे पहले मैंने 53 तक के वीडियोज़, ऑल वीडियोज़ अपलोड कर दिए हैं। उनके Playlist का लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप पूरे एक से लेकर 52 तक के देख सकते हैं। तो इससे पहले जो 52 का जो था, जिसका लिंक आपको ऊपर अभी दिखा होगा, तो उसमें जो है उसमें भी इस प्रकार का था, उसमें sentence नहीं थे, तो उसमें हल्का सा मैं बता देता हूँ, बाकी तो ये सॉल्यूशन वीडियो है। जैसे राम की पुस्तक है ना, तो राम की पुस्तक इसमें एक सजीव है यानी व्यक्ति है या बड़ा जानवर भी जब रहे तभी ये नियम लागू होता है, और एक निर्जीव है, तो हम दो तरीके से बना सकते हैं, है ना, अपॉस्ट्रॉफी एस लगाकर भी और ऑफ लगाकर। और जब दोनों जो है वो रहे निर्जीव तो केवल ऑफ वाला लगाएंगे, और जब रहे दोनों सजीव तो केवल अपॉस्ट्रॉफी एस वाला लगाएंगे, जैसे कि इसमें। चलिए तो अब सीधा शुरू करते हैं। जहाँ जहाँ दो है वहाँ दिया ही हुआ है तो दो बना। यह राम की पुस्तक है, दोनों है, इसलिए this is Ram's book भी हो सकता है और this is the book of Ram भी हो सकता है। यह मोहन की कलम है, मोहन और कलम एक सजीव एक निर्जीव है, तो this is Mohan's pen, दो तरीके से बन जाएगा, या this is the pen of Mohan. लेकिन राम का दोस्त नेक है, यहाँ दोनों सजीव है, केवल अपॉस्ट्रॉफी एस वाला लगेगा, राम्स फ्रेंड is gentle. अगला बढ़ेंगे, सीता की गाय काली है, क्या हो जाएगा, यहाँ पर दोनों बड़े हैं तो आ, मतलब गाय वाले में हम बड़े ही मान करके एक ही बनाए, तो मैंने दे दिया है, बट आपको एक ही बनाना चाहिए, सीताज काउज is black. फिर है मोहन का दोस्त एक एमपी है, तो Mohan friend is an MP, दोनों सजीव है, बड़े हैं, इसलिए एक ही लगेगा। यह लड़कों का कमरा है, अब इसमें तो दो है इसलिए, अच्छा एक बात यहाँ this is boys room, यहाँ देख रहे हैं इसके बाद अपॉस्ट्रॉफी है, क्यों, जिसका प्लूरल का यदि प्लूरल में का के लिए अपॉस्ट्रॉफी लगाना हो तो केवल अपॉस्ट्रॉफी लगाते हैं, ठीक है। हाँ, फिर वही चाइल्ड का चिल्ड्रेन है, मान लीजिए कि चिल्ड्रेन लिखा हुआ है तो चिल्ड्रेन का प्लूरल बनाएंगे तो उसमें अपॉस्ट्रॉफी के बाद एस भी लगाएंगे, यानी प्लूरल हो लेकिन उसके अंत में एस ना हो तब जा कर के जो है सो हम अपॉस्ट्रॉफी एस लगाएंगे, अन्यथा जो है जो एस रहे तो केवल अपॉस्ट्रॉफी लगा करके छोड़ देंगे। तो इसी नियम पर है, ये पिछले में भी बताया था। यह लड़कों का कमरा है, this is boys room या this is the room of boys. फिर है यह लड़कियों की पाठशाला है, फिर वैसे ही गर्ल्स में भी वैसे ही this is girls school या फिर this is the school of girls. बढ़ेंगे आगे और अगला है यह गायों का घर है, है ना, वैसे गायों के घर को शेड कहते हैं, लेकिन हमें ट्रांसलेशन बनाना है, this is the home या हाउस ऑफ काउज। अब यहाँ काउज भी लिख सकते हैं या the cows भी लिख सकते हैं, खास गायों का भी लिख सकते हैं। लड़कों के पिता नेक है, the boys father, लड़कों के है ना पिता नेक हैं, अब एक भी हो सकते हैं, नहीं तो आप फादर्स भी लिख सकते हैं और आर भी लिख सकते हैं और जेंटल भी लिख सकते हैं।
यह लड़कों की पाठशाला है। दिस अब, अब मतलब देखिए यहाँ पर किसी को कन्फ्यूजन नहीं, भैया लड़के हैं, चार लड़के हैं, दो लड़के हैं, एक से अधिक जितने भी लड़के हैं, तीन लड़के हैं, उन सबके एक पिता है, वो भाई भाई हैं, ऐसा भी हो सकता है। या फिर वे लड़कों के पिता, ये जो दो तीन लड़के हैं इन सब के पिता नेक है। यहाँ तो बहुवचन भी हो सकता है ना, क्लियर नहीं है, इसलिए लड़कों के पिता नेक हैं। ठीक है, अगला है रांची की जलवायु अच्छा, एक छूट गया, यह लड़कों की पाठशाला है, दिस इज़ बॉयज़ स्कूल, और या फिर this is the school of boys, या द बॉयज़ भी लगा सकते हैं। रांची की जलवायु अच्छी है, the climate of Ranchi is good, यहाँ दोनों जो है वो है। रांची में एन होता है, ध्यान रखेंगे। हाँ, और एक चीज़ यहाँ मैं बता रहा था, यहाँ पर द लगाने की खास आवश्यकता नहीं है क्योंकि स्कूल लड़कों का है, सभी लड़कों का। हाँ, उस लड़के जो उस स्कूल में पढ़ होंगे वो खास हो जाएंगे। इस नदी का पानी गंदा है, दोनों निर्जीव है, इसलिए केवल ऑफ वाला, the water of this river is dirty. बढ़ेंगे आगे, इस पुस्तक की कीमत सौ रुपये है। द प्राइस याद रखेंगे, है ना, कीमत जो है आप खरीदने वाली कीमत हमेशा प्राइस ही होता है, जो बेच मतलब यानी बेचने वाला, सॉरी उल्टा मैंने बोल दिया, खरीदने वाला। देखिए आप किसी दुकानदार के पास जाके ये नहीं पूछ सकते इसका कॉस्ट क्या है, भैया कॉस्ट वो है जिस पर वो खरीदता है और प्राइस वो है जिस पर, बोलचाल की भाषा में, ऐसे तो मैथ्स में आप कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस जो है वो अलग अलग पढ़ते हैं, लेकिन बोलचाल में और इंग्लिश भाषा में जो है कॉस्ट मतलब हो गया है ना, क्या कॉस्ट है मतलब दुकानदार ने जितना पर खरीदा, और प्राइस क्या हुआ, प्राइस वो हुआ जिस पर वो हमें बेचेगा, हमें तो खरीदे फिर नहीं बेचेगा ना, तो वो प्राइस ही हम कहेंगे। इसलिए होगा the price of this book is a hundred rupees, hundred के पहले ए लगेगा, लगता है हंड्रेड थाउजेंड इन सब के पहले, या फिर प्लूरल हो तो हंड्रेड थाउजेंड्स लगेगा। फूल का रंग लाल है, एक ही फूल है इसलिए द लगेगा ही, the the colour of the flower is red. इस स्कूल के बच्चे शैतान हैं, the students of this school are naughty. वैसे शैतान के और भी दे सकते हैं आप, है ना, मिस्चीवियस वगैरह भी दे सकते हैं, नॉटी मैंने दे दिया, नॉर्मली यही चलता है। इस पेड़ के फल मीठे हैं, the fruits of this tree are sweet. यह, यह, यह टेबल का पाँव है, this is the leg of the table, किसी खास टेबल का ही। इस छड़ी की लंबाई सात फुट है, the length of this stick is seven feet, है ना, लंबाई में फीट होता है, फुट नहीं। राम आ, आ, वैसे आ, यहाँ पर जो है छड़ी की आ, मतलब ऊंचाई वाला जो रहता है, जैसे घर है वो फुट पे होगा, है ना, और जो है वो फुट पे, और जो चौड़ाई में वर्टिकल हॉरिजॉन्टल जो रहता है उसमें फीट का प्रयोग करते हैं। हम लोग घर बनाते हैं तो नापते हैं तो फीट में, और पहाड़ की ऊंचाई या समुद्र तल से इतने फुट की ऊंचाई पर कहते हैं, तो ऊंचाई वाला यानी वर्टिकल जो है वो फुट है और हॉरिजॉन्टल जो है ये फीट है। अब छड़ी तो दो, दोनों होता है, इसलिए मैंने अंडरलाइन कर दिया। छड़ी को खड़ा भी रख सकते हो और सुता के भी रख सकते हो, तो इसलिए जो है आप लगा लीजिए। राम का स्वास्थ्य अच्छा था, राम हेल्थ वाज गुड या the health of Ram was good. इस पुस्तक के पन्ने उजले हैं, the pages of this book are white. भरेंगे आगे। अगला है हमारा, इस मकान का दरवाज़ा टूटा था, the door of this house was broken. Bharat के किसान गरीब हैं, the farmers of India are poor. इस कलम की कीमत मात्र दस रुपये है, the price of this pen is only ten rupees.
अगला है, लता की आवाज़ मधुर है, the voice of Lata is sweet. अब यहाँ पर लताज वॉइस भी कर सकते थे, लेकिन चलिए जनरली जो है ये ज़्यादा यही चलने वाला है। मेरे भाई का भाग्य अच्छा रहेगा, my brother's luck will be good. बढ़ेंगे आगे और अगला है, कश्मीर की सुंदरता प्रशंसनीय है, the beauty of Kashmir is praiseworthy. Bharat का भविष्य स्पष्ट है, the future of India is clear. इस कमरे की दीवारें रंगीन हैं, the walls of this room are colourful. फिर है, इस पुस्तक का आकार आकर्षक है, the size of this book is attractive. इस प्रकार से ये यहाँ पर एंड हो गया। उम्मीद करता हूँ आपने मिला लिया होगा, कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी। फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप कमेंट करें और क्वेश्चन पूरा लिख के ही कमेंट करें। ऐसे दे देते हैं कि ये नंबर ये नंबर तो दिक्कत होती है, इसलिए कमेंट करें, मैं रिप्लाई ज़रूर देता हूँ, थोड़ी देर से ही सही। और हाँ, आजकल आप लोग के अच्छे अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं तो कमेंट्स करते रहें। इससे मुझे एक सजेशन भी मिला है कि अब से आज से जो भी वीडियोस मैं बना रहा हूँ ग्रामर का स्पेशली, उसके सारे क्वेश्चन का मैं हिंदी बता रहा बता रहा हूँ, बताना शुरू कर दिया है मैंने, क्योंकि आप लोगों की डिमांड थी कि सर बता दीजिए हिंदी तो अच्छा रहेगा, तो मैंने बताना शुरू कर दिया। तो आपके सजेशन पे मैं काम भी करता हूँ और एक एक आपके एक एक कमेंट का मैं स्वयं जवाब देता हूँ, इस बात का ध्यान रखेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में प्रेस कर दें नोटिफिकेशन बेल में ऑल को। और हाँ, यदि आप अपनों का करते हो केयर तो इस वीडियो को कर दें शेयर। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day.